नमस्कार दोस्तों, patartalk शो में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बातचीत करेंगे कि PG का फर्स्ट मेरिट लिस्ट का एडमिशन Kolhan University का ऑनलाइन खुद से कैसे भरे और पेमेंट खुद से कैसे करें। तो वीडियो को में बने रहिए। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, क्योंकि ऐसा वीडियो और जानकारी से रिलेटेड वीडियो हमारे चैनल में आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट गवाएँ सीधा पोर्टल में चलते हैं। आपको गूगल में या फिर आप अपना सर्च बार में टाइप कीजिए चांसलर पोर्टल। जैसे आप अपने गूगल में चांसलर पोर्टल टाइप कीजिएगा, आप देख रहे हैं स्क्रीन में आपको नज़र आ रहा है, आपको गूगल में चांसलर पोर्टल टाइप करना है। टाइप करने के बाद आपको सबसे पहला दिखेगा चांसलर पोर्टल होम पेज। आप जैसे वहाँ क्लिक कीजिएगा आपका पेज थोड़ा लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद आप दूसरा पेज में आ जाएंगे, जहाँ पे आपको यूज़र नेम और पासवर्ड पूछा जाएगा। जो आप बना के रखे हैं अपना यूज़र नेम पासवर्ड, आप उसी यूज़र नेम और पासवर्ड आप टाइप कीजिएगा और लॉगिन here में क्लिक कीजिएगा। ये आईडी और पासवर्ड कैसे बनाया जाता है स्टूडेंट, अगर इसके ऊपर भी आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट में ज़रूर लिखिए, मैं इसके ऊपर भी आपको वीडियो बना के दे दूंगा। तो आईडी और पासवर्ड टाइप करने के बाद आप नीचे में कैप्चा कोड दिया हुआ है, उस कैप्चा कोड को आप टाइप कीजिए और लॉगिन पर लॉगिन हो जाइए। जैसे फ्रेंड आपका लॉगिन हो जाएगा, आपको सीधा आपका मेन पोर्टल में आपको लेके आ जाएगा। पहले तो आप ये चेक कर लीजिए कि सबसे पहले आपको कॉलेज से और यूनिवर्सिटी से अप्रूव हुआ है कि नहीं। उसके लिए सबसे पहले आप एप्लीकेशन फॉर्म में क्लिक कीजिए, जो आपको स्क्रीन के लेफ्ट साइड में नज़र आ रहे हैं। आप सीधा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो नीचे में आपको मिलेगा व्यू एप्लीकेशन। आप व्यू में क्लिक कीजिए। जैसे आप व्यू में क्लिक कीजिएगा आपका सारा डिटेल्स आपको शो करने लगेगा और यहीं पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, बहुत सारा ऑप्शन रिसिप्ट वगैरह का। आप वहीं पे नीचे में आप व्यू एप्लीकेशन में क्लिक कीजिए। जैसे आप व्यू एप्लीकेशन में क्लिक कीजिएगा तो आपको राइट साइड ऊपर में एप्लीकेशन नज़र आएगा। आप यहाँ चेक कर सकते हैं कि ये आपका कॉलेज से अप्रूव हुआ है कि नहीं, यूनिवर्सिटी से अप्रूव हुआ है कि नहीं। अगर आप कॉलेज और यूनिवर्सिटी से अप्रूव हो चुका है तो आपको पेमेंट ऑप्शन मिलेगा राइट आपका सॉरी लेफ्ट साइड में। आप पेमेंट ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन आएगा फ़ी पे। जैसे आप फ़ी पे में क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे आपको मिलेगा एडमिशन। एडमिशन में क्लिक करने के बाद सीधा आपको कुछ कुछ ऑप्शन वेट मिल जाएगा, जो थोड़ा वेट कीजिएगा। और आपको एडमिशन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए पे नाउ का ऑप्शन नज़र आ रहा है। आपका कॉलेज से अगर अप्रूव हो गया होगा तो आप पे नाउ में क्लिक करके आपका कॉलेज का फ़ी पे करके आप अपना रजिस्ट्रेशन कंफर्म कर सकते हैं। तो जैसे आप पे नाउ में क्लिक कीजिएगा, ओके करना है। ओके करने के बाद आपका फ़ी का ऑप्शन आ जाएगा कि आपको कितना पे करना है। तो जैसे यहाँ पे सेवन फिफ्टी फोर रुपीज़ पे करना है, आप पेमेंट पे क्लिक कीजिए, आपको डायरेक्ट पेमेंट पे लेके आ जाएगा। आप जैसे वहाँ पे आप पेमेंट कीजिएगा तो आपको अलग-अलग ऑप्शन मिलेगा, यूपीआई से, नेट बैंकिंग से, या आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी आप फ़ोन पे, गूगल पे के माध्यम से कर सकते हैं। आप इसको स्कैन कर लीजिएगा अपने फ़ोन से और पेमेंट को आराम से पेमेंट कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीका से आप आ, कोई भी यूनिवर्सिटी का या कॉलेज का अगर अप्रूव हो चुका है जिन्हीं बच्चा लोगों का जिनका PG के लिए वो अप्लाई किए हैं, आप इस माध्यम से इजीली अपने घर बैठे ही कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड? वीडियो को अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि दूसरा स्टूडेंट को भी मिले ये जानने को कि कैसे करके हो रहा है और ख़ुद से करे ताकि कैफ़े वाला को या किसी और को पैसा आपके पॉकेट से देना ना पड़े।
मैं डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक डाल दे रहा हूँ फ्रेंड, आप यहाँ से भी डायरेक्ट आप लॉगिन पेज में जा सकते हैं और मैं मैं अपना मेल आईडी भी दे दूँगा। आप वहाँ पे मुझे मेल करके आपका जो भी क्वेश्चन, जो भी प्रॉब्लम आपको लॉगिन रिलेटेड या Fee Payment रिलेटेड आ रही है आप आ, या आपको समस्या हो रही है, डायरेक्ट हमें मेल कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे आपको पूरा का पूरा फ्री में हेल्प करने के लिए। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।